शुरुआती दृश्य में एक युवक एक अंधकार में कमरे में जागता है, भटका हुआ और अपने परिवेश से अनजान। कोई स्पष्ट निकास न होने के कारण वह बांझ दीवारों की जांच करता है। केवल एक शौचालय और एक शॉवर पाता है। वह पागलों की तरह दीवारों पर हाथ मारता है, मदद के लिए उसकी पुकार व्यर्थ गूंजती है। शेयर शब्द वाली एक चमकती कंप्यूटर स्क्रीन देखकर वह दरवाज़ा खोलने के लिए विभिन्न आदेशों का प्रयास करता है, लेकिन कोई फायदा नहीं हुआ। जब दोबारा साझा करने के लिए कहा गया तो वह सहमत हो गया। इस बात से अनजान कि उसे रिकॉर्ड किया जा रहा है। निगरानी के डर से वह खाली कमरे में सवाल पूछता है, लेकिन कोई जवाब नहीं मिलता है। नल को सूखा और शौचालय को निष्क्रिय पाते हुए वह पानी लिखता है, जिसे गूढ़ प्रतिक्रिया पाँच मिलती है। भ्रमित होकर वह लेट जाता है। गलती से पाद छूट जाता है जिससे उसे अंक मिलते हैं। इनसे वह पानी खरीदता है और कुछ देर के लिए अपनी प्यास बुझाता है। यह महसूस करते हुए कि उस पर नजर रखी जा रही है, वह बेतुकी हरकतें करता है और भोजन के लिए पर्याप्त अंक अर्जित करने में विफल रहता है। व्यर्थ प्रयासों के बाद वह बत्तियां बुझा देता है और आराम करने के लिए लौट आता है। बाद में एक बार फिर से साझा करने के लिए प्रेरित करने पर उसने अंक अर्जित करने से पहले निराशा व्यक्त की। मूर्खता का सहारा लेते हुए वह भोजन का ऑर्डर देता है और कुत्ते का भोजन प्राप्त करता है। इसे खाने के लिए मजबूर होकर वह कुत्ते की तरह व्यवहार करके मनोरंजन करता है, लेकिन ये पर्याप्त नहीं है। अजीब पोशाक के लिए अंक अर्जित करने के बावजूद निराशा बढ़ती है, जिससे अश्रुपूर्ण नींद आती है। अगले दिन वह टी शर्ट और दर्पण जैसी आवश्यक चीजों के लिए पर्याप्त अंक इकट्ठा करके मनोरंजन करने का संकल्प लेता है। समय के साथ वह और अधिक जमा कर लेता है, बेहतर सुविधाएं और यहाँ तक कि शराब भी खरीद लेता है। हालांकि अत्यधिक शराब पीने से विनाशकारी विस्फोट होते हैं, जिसके परिणामस्वरूप बिजली गुल हो जाती है। हताश होकर वह बाहर निकलने का रास्ता खोजता है और व्यर्थ प्रयासों में खुद को घायल कर लेता है। निराशा के आगे झुकते हुए वह गिरने से पहले रिहाई की भीख मांगता है, अपने भाग्य से इस्तीफा दे देता है। एक बोतल से मॉनिटर को तोड़ने और अपने कमरे को अंधेरे में डुबाने के बाद आदमी उसे दीवार से हटाने का प्रयास करता है और खाने की जगह की खोज करता है, लेकिन उसे भागने का कोई रास्ता नहीं मिलता है। निराश होकर उसने मॉनिटर पर मुक्का मारा, जिससे वह घायल हो गया। जल्द ही वह नर्वस ब्रेकडाउन का शिकार हो जाता है, रिहाई की गुहार लगाता है और हार से पहले हताशा में कंप्यूटर से माफी मांगता है। कुछ समय बाद कंप्यूटर पुनः सक्रिय होता है, जिससे स्क्रीन पर एक बुजुर्ग व्यक्ति दिखाई देता है।
वह भी कैद में था लेकिन उसके पास अधिक संपत्ति थी। बूढ़ा आदमी सिस्टम में कभी कभार होने वाली गड़बड़ियों के बारे में बताता है और बताता है कि कैसे एक निश्चित स्तर तक पहुंचने से एक सामान्य नेटवर्क तक पहुंच मिलती है, जिससे कैदियों के बीच संचार की अनुमति मिलती है। शुरू में अविश्वासी होने पर आदमी को पता चलता है कि वे सभी एक ही अस्पष्ट परिस्थिति के शिकार हैं। जैसे ही वे बातचीत करते हैं, बूढ़े व्यक्ति की लगातार बकबक से उसे अंक मिलते हैं, जिससे नायक परेशान हो जाता है। इसके बावजूद आदमी यादृच्छिक आदेशों के माध्यम से अन्य कैदियों की खोज करता है। प्रत्येक को एक अलग चैनल नंबर सौंपा जाता है। एक योग प्रशिक्षक से मंत्रमुग्ध होकर वह उससे जुड़ जाता है, यहाँ तक कि दान भी भेजता है। समय के साथ वह बूढ़े व्यक्ति के साथ एक बंधन बनाता है, जादू के गुर सीखता है और भोजन साझा करता है। हालांकि बूढ़ा व्यक्ति उसे दर्शकों की रुचि बनाए रखने और अंक अर्जित करने के लिए सामग्री में विविधता लाने की सलाह देता है। सलाह पर ध्यान देते हुए वह आदमी stand up comedy, workout, cooking, गायन और जादू के करतब जैसी विभिन्न शैलियों की खोज करता है, नए दर्शकों को आकर्षित करता है और अधिक अंक जमा करता है। संभावित स्वतंत्रता के करीब पहुंचता है। हालांकि आदमी को जल्द ही एहसास हो जाता है कि बूढ़े आदमी की लगातार बड़बड़ाहट, हालांकि अंक अर्जित करने के बावजूद, उसे परेशान करती है। एक रात वह अन्य कैदियों के चैनलों की खोज करता है, जिसमें खाना पकाने के पाठ और मेकअप ट्यूटोरियल जैसी विविध सामग्री की खोज होती है। वह एक योग प्रशिक्षक पर मोहित हो जाता है, उससे जुड़ता है और बूढ़े व्यक्ति से जादू सीखता है। विकसित होने और विविधता लाने की बूढ़े आदमी की सलाह का पालन करते हुए आदमी नई शैलियों के साथ प्रयोग करता है, व्यापक दर्शकों को आकर्षित करता है और अधिक अंक अर्जित करता है। जैसे जैसे वह आम नेटवर्क में गहराई से उतरता है, वह अंततः मुक्ति की आशा से प्रेरित होकर विकास के लिए नई चुनौतियों और अवसरों को स्वीकार करता है। अपने संचित अंकों से चौदह ने तिहत्तर के लिए दवा खरीदने का फैसला किया, जो पुरानी खांसी से पीड़ित है। हालांकि लेन देन के दौरान वह गलती से ग्यारह के कमरे में घुस गया और उसे शोवा में पकड़ लिया। घुसपैठ से क्रोधित होकर उसने उस पर अपहरणकर्ता होने का आरोप लगाया। अपनी कैदी स्थिति को तेजी से स्पष्ट करते हुए चौदह ने उसके साथ अपनी एकजुटता का दावा किया, जिसमें तिहत्तर भी शामिल हुए। ग्यारह से प्रेरित होकर उन्होंने भागने के अपने प्रयासों पर चर्चा की। चौदह ने पिछले व्यवहार को स्वीकार किया जिसके कारण सजा हुई। सिस्टम की कमजोरियों का विश्लेषण करने के उनके सुझाव के बावजूद तिहत्तर ने उन्हें खारिज कर दिया, जिससे उनकी बातचीत में तनाव पैदा हो गया। अपनी परिस्थितियों से हैरान होकर ग्यारह सवाल करते हैं कि एक कंपनी यादृच्छिक अजनबियों को आवास और जीविका क्यों प्रदान करेगी। जवाब में चौदह इस माहौल में उनके महत्व की नई भावना को दर्शाता है, जहां अब वह किसी के लिए मायने रखते हैं। इसके बाद वह एक कठपुतली शो के साथ दर्शकों का मनोरंजन करता है।
दर्शकों को प्रसन्न करता है और कई अंक अर्जित करता है। ग्यारह द्वारा शॉवर कर्टेन उपहार देने से इनकार करने के बावजूद चौदह ने दर्शकों को हास्यपूर्ण ड्राइंग पाठों से आकर्षित करना जारी रखा और और भी अधिक अंक अर्जित किए। हालांकि ग्यारह में उसकी स्थिति के प्रति असंतोष बढ़ता जा रहा है, जो एक क्रांति का संकेत दे रहा है। इससे तीनों के बीच गर्मागर्म बहस छिड़ जाती है, जिसमें चौदह और तिहत्तर अपनी वर्तमान स्थिति के लाभों की वकालत करते हैं। एक रात तिहत्तर को गंभीर खांसी का दौरा पड़ा और दौरा पड़ा, जिसके कारण चौदह ने ग्राहकों से मदद की अपील की, जबकि ग्यारह ने कंप्यूटर पर समाधान खोजने का प्रयास किया। दुर्भाग्य से ग्यारह एक गलत आदेश से आग भड़काता है। स्क्रीन खाली होने से पहले तिहत्तर और उसके कमरे को अपनी चपेट में ले लेता है। नुकसान से आहत होकर वे अपने दुखद परिणाम पर शोक मनाते हुए कई दिनों तक चुप रहते हैं। एक सुबह चौदह सांत्वनाएं ग्यारह उसे आश्वासन दिया कि वह बूढ़े व्यक्ति की मौत के लिए खुद को दोषी न ठहराए, क्योंकि उसका इरादा केवल मदद करने का था। उसका उत्साह बढ़ाने के लिए वह एक और कठपुतली शो करता है। बाद में ग्यारह ने शराब पीने की अपनी इच्छा स्वीकार की, जिससे उन्हें शराब का ऑर्डर देने और अपनी पिछली आज़ादी को याद करने के लिए प्रेरित किया गया। नशे की हालत में वे बिना संगीत के नृत्य करते हैं और अंतरंग पल साझा करते हैं। अगले दिन चौदह कैदियों को एकजुट करने और सिस्टम की कमजोरियों का फायदा उठाने की ग्यारह की योजना से सहमत होते हैं। लाइव होकर वह दर्शकों को उनके इरादों से अवगत कराते हैं, संभावित प्रवेश बिंदुओं के रूप में सिस्टम विसंगतियों को उजागर करते हैं। इसके तुरंत बाद योग प्रशिक्षक अट्ठाईस ने चौदह से संपर्क किया और उनके उद्देश्य के प्रति समर्थन व्यक्त किया। इस बीच साथी कैदियों की एकजुटता से प्रोत्साहित होकर चौदह और ग्यारह अन्य चैनलों की जांच करते हैं। एक योग सत्र के दौरान अट्ठाईस ने खुशी के महत्व पर जोर देते हुए मुस्कुराहट लाने की चौदह की क्षमता की प्रशंसा की। वह उसे अपने साथ शामिल होने के लिए आमंत्रित करती है, लेकिन ग्यारह बीच में आकर उनसे अपने काम पर ध्यान केंद्रित करने का आग्रह करते हैं। अगले दिनों में ग्यारह परिश्रमपूर्वक चैनलों की खोज करते हैं, वेंटिलेशन और चल दीवारों जैसे सिस्टम नियंत्रणों को उजागर करते हैं, जो अलग अलग कमरे की दूरी का संकेत देते हैं। वह क्षेत्र का मानचित्रण करने का प्रस्ताव रखती है, लेकिन अट्ठाईस के खुशी पर जोर देने से प्रभावित होकर चौदह झिझकती है। चौदह की चिंता को नजरअंदाज करते हुए ग्यारह ने विद्रोही भाव के रूप में प्रतीकात्मक रूप से अपने बाल काटकर कार्रवाई की आवश्यकता पर जोर दिया। उस रात तनाव तब बढ़ जाता है जब अट्ठाईस के योग सत्र से ग्यारह की नींद में खलल पड़ता है। प्रशिक्षक का सामना करते हुए ग्यारह ने उस पर अशिष्टता का आरोप लगाया, जिससे रात की गतिविधियों पर झड़प हुई।
जैसे जैसे तनाव बढ़ता है, खुशी बनाए रखने और मुक्ति पाने के बीच परस्पर विरोधी प्राथमिकताएं सामने आती हैं। चौदह का परिप्रेक्ष्य अट्ठाईस के प्रभाव में बदल जाता है, विद्रोह पर संतोष को प्राथमिकता देता है। हालांकि ग्यारह सिस्टम को चुनौती देने के अपने दृढ़ संकल्प में दृढ़ है, जिससे तीनों के बीच दरार पैदा हो जाती है क्योंकि वे स्वतंत्रता के लिए अपने अलग अलग रास्ते पर आगे बढ़ते हैं। अट्ठाईस और ग्यारह के बीच तीखी बहस छिड़ गई, जिसमें अट्ठाईस ने ग्यारह पर साथी ब्लॉगर्स के साथ कठपुतली जैसा व्यवहार करने का आरोप लगाया। बढ़ते तनाव को भांपते हुए चौदह बीच बचाव करने के लिए आगे आते हैं। स्पष्टता के क्षण में वह ग्यारह के परिप्रेक्ष्य की वैधता को पहचानता है और कार्रवाई करने का निर्णय लेता है। लाइव होकर चौदह ने सभी ब्लॉगर्स से उन्हें एक एक पॉइंट भेजने का आह्वान किया। हालांकि एक गड़बड़ी हो जाती है, जिससे उसके अंक तेजी से बढ़ जाते हैं। उसके कार्यों से क्रोधित होकर अट्ठाईस ने उस पर चोरी का आरोप लगाया, जिससे संघर्ष बढ़ गया। जैसे ही टकराव तेज होता है, ग्यारह जवाबी कार्रवाई करते हुए अट्ठाईस के कमरे के अंदर बारिश करा देता है। जवाब में अट्ठाईस ने एक आदेश शुरू किया, उनकी रोशनी की गर्माहट, जिसके परिणामस्वरूप ग्यारह के कमरे में आग लग गई। तिहत्तर के भाग्य की याद दिलाने वाली लपटों में फंसकर ग्यारह की स्क्रीन पर अंधेरा छा जाता है। इस त्रासदी को देखते हुए चौदह निराशा से अभिभूत होकर घुटनों के बल गिर पड़े। अचानक एक दरवाजा बेवजह उसके पीछे खुलता है, जिससे एक उज्ज्वल धूप वाले दिन का पता चलता है। अविश्वास करते हुए वह दरवाजे के पास जाता है, लेकिन दरवाजा अचानक बंद हो जाता है, जिससे वह एक बार फिर फंस जाता है। आशा के एक क्षणभंगुर क्षण में मॉनिटर बीप कर।